हेलो एंड वेलकम इन टेक हेलपर यूट्यूब चेनल दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि किसी भी Android डिवाइस से कनेक्टेड Wi-Fi की पासवोड कैसे पता करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा डिवाइस Android नेम की Wi-Fi से कनेक्टेड है तो इसकी पासवोड कै से पता करना है उसका तरीका मैं अभी आपको बताऊंगा इसकी पासवोड पता करने के लिए हमें इसकी नेम के आगे सेटिंग आइकन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर एडवांस पर क्लिक करना होगा तो यहाँ पर यह डीनेस है इस डीनेस को हमें याद रखना है और ब ग्राउजर की एड्रेस बार में हमें DNS टाइप करना है चो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूं 192.168.1.1 और यहाँ पर एंटर परिस करेंगे तो यहाँ पर मेरा डिवाइस जीऊ की राउटर से कनेक्टेड है तो यहाँ पर में जीऊ की राउटर का वेब पैनल ऑपन हुआ है तो यहाँ पर हमें Login Option पर किलिक करना है और यहां पे हमें router की username और password टाइप करने है तो इसकी default username और password administrator है इसका username भी administrator है और password भी administrator है यहां पे हमें login पर klik करना है तो यहां पे मैं login पर klik कर लेता हूँ और यहां पर हमें setting option पर क्लिक करना है और setting option में हमें यहां पर wi-fi पर क्लिक करना है और wi-fi पर क्लिक करते ही हमें यहां पर एक ओप्सन मिलेगा security की तो यह हमारे waifai की पासषोड है तो यहाँ पर आप कोई भी अपने मन पसंद पास्वूट लगा की अपडेट कर सकते हो तो गैज इस तरह से आप किसी भी Android डिवाइस में connected वाई-फाई की पास्वूट पता कर सकते हो तो गैज इस वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले मिलते हैं अगली वीडियो में